नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का स्वागत है। सो, ईरान से एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। ईरान के टॉप न्यूक्लियर साइंटिस्ट की यहाँ पे हत्या कर दी गई है एंड इस चीज़ की कंफर्मेशन कल रात को ही ईरान की मीडिया ने दे दी थी। उसके इमीडिएटली बाद यहाँ पे दुनिया भर की मीडिया एजेंसीज इसको कवर कर रही हैं। लेकिन साथ ही में यहाँ पे ईरान ने इसराइल और USA को भी यहाँ पे एक्यूजेशन लगाई है उनके ऊपर कि इस असैसिनेशन में डायरेक्ट हाथ है इसराइल और USA का। जानेंगे why this is such a big deal and in fact अगर आपको ध्यान होगा जनवरी में ईरान में एक बहुत ही बड़ी असैसिनेशन हुई थी जिसमें ईरान के एक जनरल कासिम सोलेमानी की हत्या हुई थी ड्रोन के द्वारा। एंड तब से लेके अभी तक ईरान और यूएस की टेंशन्स काफ़ी ज़्यादा हैं एंड कई सारे एक्सपर्ट्स, कई सारे स्ट्रैटेजिक अफेयर्स के एक्सपर्ट्स ये बोल रहे हैं कि कासिम सोलेमानी की हत्या से भी बड़ी हत्या ये वाली मानी जाएगी because ये वाले जो साइंटिस्ट थे ये ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को डायरेक्टली ओवरसी कर रहे थे। चलिए स्टार्ट करते हैं, जानेंगे पूरी की पूरी डिटेल्स इसके पीछे क्या है। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं from the Google Play Store और ऐप पे आपके यूपीएससी की तैयारी को आसान करने के लिए we have launched a course past year prelims discussion, जिसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को सब्जेक्ट वाइज डिस्कस किया है। इस कोर्स को मात्र 12 से 13 दिन में खत्म कर सकते हैं। जल्दी से ऐप पे जाएं और इस कोर्स को बाय करें। All right, so before we begin सबसे पहले आपको ब्रीफली समझना होगा कि यूएस और ईरान की जो रिलेशंस हैं वो पिछले 4-5 साल में किस प्रकार रही हैं। सो 2016 के पहले जब यूएस के प्रेसिडेंट थे बराक ओबामा 2015 में, तो इन्होंने एक बहुत ही अहम, बहुत ही सिग्निफिकेंट डील को साइन किया था विद ईरान, जिसका शॉर्ट में नाम है JCPOA accord, यानी कि joint comprehensive plan of action. और ये वाला जो अकॉर्ड था, इसमें जो डील थी, इसमें ये हुआ था कि USA यहाँ पे ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस लगाए हुए हैं उनको हटा देगा, because in sanctions की वजह से ईरान की जो अर्थव्यवस्था है वो काफ़ी हद तक क्रिपल हो चुकी थी एंड उनके जो ऑयल एक्सपोर्ट्स थे, ईरान की इकोनॉमी मेनली ऑयल एक्सपोर्ट्स पे चलती है, वो भी काफ़ी हद तक कम हो चुके थे। लेकिन बदले में ईरान को यहाँ पे ये प्रॉमिस करना था कि हम अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर कुछ लिमिट्स रखेंगे, कुछ उसके ऊपर हम सीमा रखेंगे, और ये जो सीमा रखी जाएगी अंटिल 2025 रखी जाएगी। लेकिन 2016 में जब USA के नए प्रेसिडेंट आते हैं डोनाल्ड ट्रंप, तो उन्होंने आने के 2 साल के बाद अपने आप को इस डील से विड्रॉ किया और ये भी कहा कि this was the worst deal ever जो कि USA ने आज तक साइन की थी। उसके बाद दो बड़ी चीजें हुई। सबसे पहली 3 जनवरी 2020 को, जो कि इसी साल की शुरुआत की बात है, बगदाद के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे कासिम सोलेमानी, ईरान के एक मिलिट्री जनरल जिनकी हत्या की गई यूएस एक ड्रोन के द्वारा। And then we have this one, that is Iran top nuclear scientist was killed in the ambush, और ये कल रात की ही बात है, इसका कंफर्मेशन दिया गया स्टेट मीडिया के द्वारा।
नाउ कौन है ये साइंटिस्ट, किस प्रकार ये इंपॉर्टेंट है, उसको समझ लेते हैं। सो, इन साइंटिस्ट का नाम है mohsen fakhrizadeh. ये Mohsen Fakhrizadeh basically head of research and innovation है at Iran ministry of defence और माना जाता है कि इनका काफ़ी महत्वपूर्ण रोल है in the country's nuclear programme. In fact इनका कई बार जिक्र कई सारी मीडिया एजेंसीज ने इसके अलावा अदरवाइज भी किया है। 2015 की बात है, न्यूयॉर्क टाइम्स ने इनकी तुलना की थी with J Robert Oppenheimer. So I am sure आपने अपनी वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ा होगा about Oppenheimer. J Robert Oppenheimer वो वाले फिजिसिस्ट हैं, वो वाले साइंटिस्ट हैं जिन्होंने मैनहट्टन प्रोजेक्ट को डायरेक्ट किया था, यानी कि मैनहट्टन प्रोजेक्ट के जो मूल हम कह सकते हैं निर्देशक थे वो जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर थे। And Manhattan project is the same project जिसके चलते दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जो एटॉमिक वेपन्स थे उनको बनाया गया था। इवन 2018 में कुछ इजरायली दस्तावेज सामने आए थे जिन्होंने ये कहा था कि Mohsen Fakhrizadeh is leading a programme to create the nuclear weapons. So इनका जिक्र पहले भी कई बार हो चुका है। इनफैक्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं इसराइल के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू, इन्होंने भी 2018 में एक प्रेजेंटेशन के दौरान ये कहा था कि प्रोजेक्ट अमाद भी इसी साइंटिस्ट के द्वारा लॉन्च किया गया था और कई सारे ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के जो की पर्सोनल हैं वो इसके अंडर काम करते हैं ऑन प्रोजेक्ट अमाद। नाउ इस पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन में एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, इन्होंने बड़े ही एक ड्रामेटिक तरीके से यह भी कहा था कि इस नाम को याद रखिए, remember this name Mohsen Fakhrizadeh. खैर ये तो ये बेसिकली जो इजराइल और USA हैं यहाँ पे उनका ये मानना है कि जो मोहसेन साइंटिस्ट हैं ये ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं। वहीं अगर आप देखें एज पर ईरान, उनका यहाँ पे कन्विक्शन कुछ और है। ईरान ये बोलते हैं कि Fakhrizadeh was actually involved in an air defence project for detecting the spy aircraft without using radar systems and that Israel was well aware of his role in affairs which could confound Israel. कि इसका जो रोल है वो कहीं पर भी न्यूक्लियर प्रोग्राम में नहीं था, बल्कि वो यहाँ पे एयर डिफेंस प्रोजेक्ट को बनाने में था, स्पाई सिस्टम्स क्रिएट करने के लिए यहाँ पे इनका रोल रखा गया था। नाउ इनकी जो हत्या हुई है ये बेसिकली कल रात को हुई है। सो, अगर आप इस मैप को ध्यान से देखें तो यहाँ पे है आपका ईरान। ईरान में बिल्कुल नॉर्दर्न ईरान में पड़ता है तेहरान, जो कि इसका कैपिटल भी है, इसकी राजधानी है। तेहरान से थोड़ा सा ईस्ट आएंगे, यहाँ पे एक ईरान की यूनिवर्सिटी है, उसका एक कैंपस है जिसका नाम है दमावंद कैंपस। वहाँ पे इस्लामिक आज़ाद यूनिवर्सिटी के दमावंद कैंपस पे यहाँ पे इनके ऊपर अटैक हुआ। सो, पूरी अटैक की कहानी यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है, बट द थिंग इज कि यहाँ पर इस अटैक में ये काफ़ी बुरी तरीके से ज़ख्मी हो चुके थे। उसके बाद इनको हॉस्पिटल ले जाया गया, लेकिन हॉस्पिटल में जाते ही इनकी डेथ हो चुकी थी। So Iran has confirmed the assassination of top nuclear scientist Mohsen Fakhrizadeh. आप देख सकते हैं एक्सियोस एक ईरान बेस्ड मीडिया एजेंसी है जिसने इस न्यूज़ को कंफर्म किया।
फर्दर बात करें तो जैसे ही ये न्यूज़ सामने आई, ईरान के सभी ऑफिशियल्स इंक्लूडिंग अधिकतर मिनिस्टर्स एंड कई सारे और ऑफिशियल्स ने इस पर्टिकुलर असैसिनेशन को बहुत कंडेम किया, इसकी आलोचना की। ये जो ऊपर आप देख सकते हैं ये ट्वीट है जवाद ज़रीफ का, जो कि ईरान के फॉरेन अफेयर्स के मिनिस्टर हैं। इन्होंने कहा, terrorists have murdered an eminent Iranian scientist today. This cowardice with serious indications of Israeli role shows desperate warmongering of the perpetrators. ठीक है, Iran also calls on international community, especially the European Union, to end their shameful double standards and condemn this act of state terror. यही नहीं, अगर आप देखें जो इनके रक्षा मंत्री हैं अमीर हतामी, इन्होंने भी यहाँ पे कहा the killing was clearly linked to the US assassination of General Qasem Soleimani by drone in January. तो जैसा मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि जनवरी 2020 में साल जब शुरू हुआ था तभी ईरान के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जनरल कासिम सोलेमानी की हत्या की गई थी by the drones in January month. ठीक है, नाउ इसके इमीडिएटली बाद यहाँ पे ईरान के कई सारे कॉर्नर से, कई सारे सेक्शन से रिवेंज की कॉल भी सामने आने लगे कि हमें इस चीज़ का बदला चाहिए। और इनफैक्ट कई सारे लोग ऐसा मानते हैं कि जिस तरीके से जो पॉपुलर एंगर, जो लोगों में गुस्सा था after the killing of Soleimani, उसी तरह का गुस्सा दोबारा भी सामने आ सकता है। इनफैक्ट अगर आप देखें जो सोलेमानी के हत्या के जस्ट बाद ईरान ने कई सारे यूएस ट्रूप्स के ऊपर फायरिंग की थी। Iran fired missiles at bases housing American troops in Iraq. तो ये चीज़ दोबारा भी देखने को हो सकती है। हालांकि उस टाइम पे कोई फैटेलिटीज़ नहीं हुई अमेरिकन सोल्जर्स की, लेकिन इट इज़ हाईली पॉसिबल कि अब यहाँ पे चीज़ें और भी गंभीर हो सकती हैं और जो संबंध हैं ईरान और USA के वो और भी ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं। Further as I was telling you कि ईरान में केवल मंत्रियों ने ही नहीं, ईरान के कई सारे और ऑफिशियल्स हैं जो कि इस डेथ को कंडेम कर रहे हैं। ज़रीफ जो कि अगेन फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने यहाँ पे इंटरनेशनल कम्युनिटी को तो कहा ही है कंडेम करने को, लेकिन जो ईरान के आर्म्ड फोर्सेस के चीफ हैं मेजर जनरल मोहम्मद बघेरी, इन्होंने कहा है कि असैसिनेशन को अवेंज किया जाएगा, यानी कि हम इसका बदला लेकर ही रहेंगे। फर्दर जो ईरान के एम्बेसडर हैं टू द यूनाइटेड नेशंस, यहाँ पे इनका नाम है मजीद तख्त रवांची, इन्होंने यहाँ पे ये कहा है that they have urged the organisation to condemn the attack and warned the US and Israel to refrain from any adventuristic measures, कि आप इस टाइम पे कोई ऐसे प्रयोग ना करें जिससे कि हमारा रिलेशन खराब हो सकता है। एंड ऑल्सो उन्होंने ये भी कहा है कि अभी अमेरिकन प्रेसिडेंशियल ट्रांजिशन चल रहा है, यानी कि अभी आपको मालूम होगा डोनाल्ड ट्रंप को हराने के बाद जो बाइडन नए प्रेसिडेंट चुने गए हैं अमेरिका के, लेकिन उन्होंने अभी तक शपथ ग्रहण नहीं की है। तो ये एक दो महीने के अंदर उनका शपथ ग्रहण का समारोह होगा, उसके बाद यहाँ पे ये जो प्रॉपरली प्रेसिडेंट बन जाएंगे जो बाइडन। लेकिन तब तक अमेरिका में जब तक ये ट्रांजिशन चल रहा है तब तक सिचुएशन अमेरिका में भी उतनी स्टेबल नहीं है। सो, इन्होंने यहाँ पे इस चीज़ को भी कहा है कि जब तक आपका ट्रांजिशन कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक आप कोई ऐसा प्रयोग ना करें। Now finally the most important thing, Iran ने यहाँ पे डायरेक्टली एक्यूज किया है इसराइल और यूएस को।
और इसके पीछे के कारणों को भी समझेंगे किस तरीके से ईरान यहाँ पे एक्यूज कर रहा है। देखिए अगेन ईरान की ही एक मीडिया एजेंसी एक्सियोस, जिसके बारे में पहले हम जिक्र कर चुके हैं, एक्सियोस ने ये दो दिन पहले की बात है, यानी कि यहाँ पे जो असैसिनेशन थी ये ट्वेंटी सेवन्थ को हुई, लेकिन ये वाली जो खबर आप देख रहे हैं ये ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर की है। यहाँ पे एक्सियोस ने एक रिपोर्ट पेश की थी कि Israeli military prepares for possibility Trump will strike Iran, ठीक है। सो इसराइल की जो मिलिट्री है वो यहाँ पे इस पॉसिबिलिटी के लिए तैयारी कर रही थी already. Israel's government had instructed the military to prepare for a possible US strike against Iran during the remainder of Trump's term. So Trump की जो टर्म है, आपको मालूम होगा इनका जो कार्यकाल है वो लगभग एक डेढ़ महीने का बचा है। सो इस कार्यकाल में कोशिश की जा रही है कि किसी ना किसी तरीके से ये ईरान के ऊपर कोई और स्ट्राइक कर दें, ठीक है। और इसीलिए जहाँ पे ईरान की जो मीडिया एजेंसीज हैं वो ये मानती हैं the assassination comes at a very very sensitive time because Trump की डिफीट हुई है नवंबर तीन की यूएस इलेक्शन में। अब इस टाइम पे क्योंकि ट्रंप की डिफीट के बाद जो जो बाइडन है उन्होंने ऑलरेडी पहले बोल दिया था कि हम यहाँ पे किसी ना किसी स्तर पर ईरान के साथ अपने संबंधों को ठीक कर सकते हैं, लेकिन अगर जाने से पहले वो यहाँ पे कुछ ना कुछ और कर जाते हैं, डोनाल्ड ट्रंप कुछ ना कुछ और कर जाते हैं, तो ये मौका छूट सकता है। जिस तरीके से ईरान के साथ यहाँ पे चीज़ें ठीक हो सकती थी वो मौका अब हाथ से छूट सकता है। So these are the possible reasons कि यहाँ पर ईरान पर्टिकुलरली ये मानता है कि इस अटैक के पीछे USA और इसराइल का डायरेक्ट हाथ है, बिकॉज आने वाले जो प्रेसिडेंट हैं वो यहाँ पे इस पर्टिकुलर रिलेशन को ठीक कर सकते हैं। When asked the Israeli PM Benjamin Netanyahu and when asked the Pentagon officials and when asked the CIA, इन तीनों ने ही इसको लेकर किसी भी प्रकार की टिप्पणी नहीं की है। सो, अभी तक जो माहौल है वो मिडल ईस्ट में काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल है। केवल ईरान और यूएस के बीच में नहीं बल्कि ईरान और इसराइल के बीच में भी यहाँ पे रिलेशंस काफ़ी हद तक खराब हो चुके हैं। It remains to be seen कि इसके बाद क्या होता है। फिलहाल के लिए इतना ही। I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.